तो समस्त योग जिज्ञासुओं के लिए मेरा स्वागत, अभिनंदन। इस वीडियो के माध्यम से जो भी ऑडियंस, श्रोता लोग, दर्शक लोग देख रहे हैं, उन लोगों के लिए जो तंत्र से जुड़ी हुई है, जो वीर्य शक्ति से जुड़ी हुई है, जो योग साधक हैं, जो तंत्र साधक हैं, कुछ लोगों का सवाल रहता है, मन में शंका रहती है कि क्या वीर्य शक्ति का ऊर्ध्वगमन भी हो जाता है? जो हमारे सेक्सुअल पॉइंट पे काम ऊर्जा है, क्या उसका ऊर्ध्वगमन भी होता है? वीर्य शक्ति का उत्थान होता है, जिसे ऊर्ध्व रेता भी कहते हैं। कैसे होता है आखिर ये? तो ये एक बड़ा रहस्यमय और विवादास्पद एक विषय रहा है। मेरे अंदर भी पहले साधक जीवन में था तो शंकाएं थीं, सवाल थे, बहुत सारे गुरुओं से, रहस्यदर्शियों से, हठ योगियों से यह पूछता था, क्या वीर्य का उत्थान किया जा सकता है? वीर्य ऊपर चढ़ सकता है? कपाल पे चढ़ जाता है क्या? खोपड़ी पे चढ़ जाता है क्या वीर्य शक्ति? तो इस बारे में बहुत तरह के मत मिले। साथ में मेरा जो अनुभव है कि जब योग की साधना किया जाता है, योग और तंत्र मिलकर के जब दोनों के एक संयुक्त प्रयास से <coughs> एक प्रयास किया जाता है, कुछ ऐसी प्रक्रियाएं हैं, उन प्रक्रियाओं का प्रयोग करने से, नियमित अभ्यास करने से वो कम से कम चार समय की साधना होती है। त्रिकाल संध्या की बात नहीं है यहाँ पर, चतुर्थ संध्या की बात है। सुबह की है पाँच से छः, दोपहर ग्यारह से बारह, सायं को पाँच से छः, रात्रि में ग्यारह से बारह। इसमें कम से कम जो है डेढ़ डेढ़ घंटा अपना समय देना होता है। और इसके द्वारा ये जो प्रक्रिया किया जाता है, इस प्रक्रिया में के माध्यम से शरीर में काफ़ी गर्मी पैदा हो जाती है, हमारी ऊर्जा आंदोलित हो जाती है, हमारी जो ऊर्जा शक्ति है वो आंदोलित हो जाती है। जो वीर्य धातु है, वीर्य माने जो एक वो जो मटेरियल है, ठीक है, वो मटेरियल का जो इतना बाष्पित होने लगता है, इतना खौलता है, फिर वो बाष्पित होकर के आपके प्राण के साथ में, आपके तंत्र आपके प्राण तंत्र के साथ में वो संयुक्त तो हो करके, जैसे कि बादल, हाँ वायु ले जाती है उड़ा करके उस बाष्पित जल के लिए, ठीक है, आकाश की तरफ। जैसे कि यही वो सेम प्रक्रिया है जल चक्र की तरह। जैसे कि सूर्य खूब तपता है, खूब तपने पर क्या होता है, समुद्र का जल खौलता है, सभी पानी गर्म पड़ जाता है, खूब खौलता है, इतना खौलता है, इतना खौलता है कि वो फिर भाप बन के उड़ जाता है हवा के साथ में, हवा ले जाती है, फिर वो जमता है, जमने के बाद में फिर वो प्रक्रिया होती है, वो बादल की तरह जम जाता है और फिर जो है वो आकाश में पहुँच जाता है। माने एक ज़मीन पे बहने वाली चीज़ नीचे जिसका फील है वो चीज़ ऊपर भी चली जाती है। तो ये एक प्रक्रिया है, एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है। ठीक इसी प्रकार से योगिक और तांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से कोई भी स्त्री पुरुष अपनी यौन शक्ति के लिए वीर्य शक्ति को, रज शक्ति को अपने नीचे से ऊपर की ओर ब्रह्मांड में स्थापित कर सकती है। तो उसके लिए क्या है, आपको एक खौलाना होगा, आपको हीट देनी पड़ेगी, आपको योग प्रक्रियाओं के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से आप उसको एक मार्ग देना होगा, उसको पहले खौलाना होगा और फिर वो जो ऊर्जा है खोलने के बाद में जब वो बाष्पित हो, माने नीचे ना जा करके, नीचे ना जाके उसको प्राण के सहारे, प्राण और तंत्र के संयुक्त प्रयास के द्वारा हमें जो है मेरुदंड के माध्यम से, जो बैक चैनल है उसके माध्यम से हमारे लिए सहस्रार की ओर ले जाना है। हालांकि वो सहस्रार पे नहीं, आज्ञा चक्र पे ही स्थित हो जाता है और फिर वहाँ से आप उसका उपयोग कर सकते हैं उस ऊर्जा का। उस ऊर्जा का विविध एक बहुत सारे प्रयोग हैं, बहुत सारी प्रक्रियाएं हैं, बहुत सारे महत्व और लाभ हैं। शारीरिक स्तर पे वो उससे क्या लाभ होते हैं और मानसिक स्तर पे आपका जो मनोविकास है उसमें सहयोग मिलता है। शारीरिक स्तर में आपके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता और स्वस्थ आप होंगे और फिर आपका जो है वही जो जमाव हुआ है, माने जो वीर्य का उत्थान हुआ है, फिर आपका वीर्य स्खलित नहीं हो सकता है और वीर्य स्खलित नहीं हो सकता है जब तक कि आप उसको ड्रॉप नहीं करेंगे। तो ये हमारे एक हठयोग की गुप्त प्रक्रिया है। इसको जो है करने वाले और जानने वाले बहुत ही कम साधक हैं भारत के अंदर। तो इसको आप अपने ब्रह्मांड पे, जिसे कहिए व्योम चक्र, उसे हम मैं आज्ञा चक्र भी कहता हूँ, वहाँ स्थापित करने से बहुत तरह के दिव्य लाभ होते हैं और उन लाभों को केवल अच्छा साधक ही जान सकता है, समझ सकता है। सवाल था क्या ऐसा हो जाता है? हाँ, बाष्पित होकर के उसका ऊर्ध्वगमन किया जा सकता है, ना कि वो धातु चम्मच से थोड़ी आप यहाँ पे चढ़ा लोगे। तो ये वही जल चक्र की तरह एक प्रणाली है, उसी तरह ये भी एक जल है, वीर्य जो है वो भी एक पानी है।
वो जमा हुआ है, उसको हम पिघलाते हैं। पिघलने के बाद में वो जो ठोस रूप में है उसको हमें द्रव्य रूप में, द्रव्य से वाष्पित रूप में पहुंचा करके अपने ब्रह्मांड पे स्थापित करना है। उसके बाद क्या होता है क्या नहीं, ये एक रहस्य है, ये गुरुगम्य प्रणाली है। इसे गुरुओं के द्वारा ही इसका जान करके उपयोग करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए। लेकिन ये सत्य है, इसका ऊर्ध्वगमन होता है। फिर विभिन्न जानकारियों के साथ में मैं आपको मिलूंगा, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जो हम हिंदू भाई हैं, भारतीय जो हैं, वो लोग बड़े कंजूस हैं, कृपण हैं, धूर्त हैं। तो और जो कोई ज्ञान और जानकारी मिलती है वो अपने पास तक ही संभाल के रखते हैं, उसको आगे नहीं बढ़ाते हैं। सोचते हैं कि मेरे से बड़ा विद्वान कोई और ना हो जाए। तो आप लोग ऐसी कृपणता से बाहर निकलिए, जितना बांटोगे उतना प्रभु आपको देंगे। और इस जानकारी को जो जो मेरे वीडियोस से जुड़े हुई हैं उन वीडियोस को शेयर करें, हस्तांतरित करें, ताकि और लोगों की भी शंकाएं दूर हो सकें और लोगों का विकास हो। दूसरों का भला करोगे, दूसरों तक अच्छी बात पहुंचाओगे, अच्छी चीज़ पहुंचाओगे, भगवान आपको अच्छा बना देंगे, एक सुंदर बना देंगे। ओम।